Hello, welcome to simplified science and मैं हूं दिव्या। आज का टॉपिक है petaloid और sepaloid. तो आज के वीडियो में हम इनका डिफरेंस समझेंगे कि petaloid और sepaloid में क्या डिफरेंस होता है। तो चलो शुरू करते हैं।
तो कहानी को थोड़ा पीछे से शुरू करते हैं, थोड़ा सा बेसिक जिससे आपको आगे अच्छे से समझ में आ सके।
तो फ्लावर में होते हैं दो वर्ल्स, एक रिप्रोडक्टिव और एक एक्सेसरी, ये हम जानते हैं। अब इन एक्सेसरी वर्ल्स में आते हैं calyx और corolla, ये भी हम जानते हैं। calyx की यूनिट को हम बोलते हैं सेपल और corolla की यूनिट को हम बोलते हैं petal. लेकिन एक वर्ड हम और पढ़ते हैं Perianth. तो अब ये Perianth क्या होता है? जब किसी फ्लावर में calyx और corolla में कोई डिस्टिंक्ट डिफरेंस आप नहीं कर पाते तो उस वर्ड को हम बोलने लगते हैं Perianth और उसकी यूनिट को हम बोलते हैं tepal. तो पूरे वर्ड को हम बोलेंगे Perianth और एक को बोलेंगे tepal.
तो ये tepals हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? लिलीज में आप tepal देखोगे, वहाँ पर ना सेपल होता है ना petal होता है, एक ही वर्ड प्रेजेंट होता है जिसे हम बोलते हैं Perianth या उसकी यूनिट को tepal. तो लिलीज में Perianth होता है। अब हम बात करते हैं petaloid और sepaloid की।
तो पहले बात करते हैं petaloid की। अब ये ऑइड किसी के एंड में लग जाता है वर्ड के तो उसका मतलब होता है लाइक। तो इसका क्या मतलब हुआ petaloid का? petal लाइक अगर कोई स्ट्रक्चर फ्लावर में प्रेजेंट है तो उसे हम बोलेंगे petaloid.
तो इसका मतलब है कि petal की तरह दिखने वाला कोई स्ट्रक्चर जो ट्रू petal नहीं है पर petal की तरह हमें दिख रहा है, इसको हम बोलते हैं petaloid.
अब petaloid दो कंडीशन में हो सकते हैं। अगर फ्लावर के एक्सेसरी वर्ल के दोनों पार्ट प्रेजेंट है, एक्सेसरी वर्ल में कौन से दोनों पार्ट होते हैं? सेपल और petal. तो अगर फ्लावर में एक्सेसरी वर्ल में दोनों पार्ट प्रेजेंट है और sepal हमें दिख रहे हैं petal की तरह के, मतलब sepal होते हैं ग्रीन, लेकिन अगर वो हमें कलरफुल दिखने लगे, मतलब petal की तरह के दिखने लगे, तो इसको हम बोलते हैं petaloid sepal. अब दूसरी कंडीशन में अगर फ्लावर में एक्सेसरी वर्ल के दोनों पार्ट प्रेजेंट नहीं होके सिर्फ हमें Perianth दिख रहा है, मतलब डिस्टिंक्ट स्ट्रक्चर नहीं है सेपल और petal का, और हमें एक वर्ल दिख रहा है Perianth और वो petal की तरह का है, तो Perianth की यूनिट होती है tepal. तो ऐसे tepal को हम बोलेंगे petaloid tepal. अब petaloid sepal हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? इसका एग्जाम्पल है कैना में। तो कैना का फ्लावर आप ये देखो, इसमें आपको दिख रहे होंगे ये कलरफुल petal है जो येलो और रेड कलर के हैं, लेकिन इसका दूसरा वर्ल भी प्रेजेंट है जो कि सेपल है और वो ग्रीन कलर का ना होके petal की ही तरह का दिख रहा है। तो ये कंडीशन कहलाती है petaloid sepal. अब petaloid tepal हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? अभी हमने पीछे भी बात की कि लिलीज में हमें एक ही वर्ल दिखता है और वो petal के तरीके का होता है। जैसे आप यहाँ भी देखो तो इसमें हमें sepal नहीं दिख रहे हैं और ये petal की तरह का जो स्ट्रक्चर है इसको हम बोलते हैं petaloid tepal.
अब ये तो बात हो गई petaloid की। अब हम बात करते हैं sepaloid. तो सेम है petaloid की तरह, ऑइड लग रहा है तो सेपल लाइक जो स्ट्रक्चर फ्लावर में प्रेजेंट होगा उसे हम बोलेंगे sepaloid. अब इसमें भी दो कंडीशन है, अगर फ्लावर के एक्सेसरी वर्ल के दोनों पार्ट प्रेजेंट है, मतलब सेपल भी है और petal भी है, और petal हो रहे हैं सेपल के कलर के, मतलब petal होते हैं कलरफुल लेकिन वो भी हमें ग्रीन ही दिख रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन को हम बोलते हैं sepaloid petal. और दूसरे में सेम जैसे अभी हमने पीछे देखा, अगर फ्लावर में petal और सेपल दोनों वर्ल नहीं है, सिर्फ एक ही वर्ल दिख रहा है, तो इसको हम बोलेंगे sepaloid tepal. तो sepaloid petal हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? एक ग्रुप है पैरासिटिक प्लांट का जिसे हम मिसिल्टो बोलते हैं, उसका एक प्लांट है जिसको हम बोलते हैं विस्कम एल्बम। तो इस विस्कम एल्बम में दो तरह के फ्लावर्स होते हैं, एक मेल और दूसरा फीमेल। तो जो फीमेल फ्लावर होते हैं उसमें petal हमें ग्रीनिश येलो दिखते हैं, तो ये ग्रीनिश येलो petal जो होते हैं इसको हम बोलते हैं sepaloid petal. और sepaloid tepal हमें देखने को मिलते हैं चीनोपोडियम में, जिसे हम बथुआ भी कहते हैं Hindi में। अगर आपको देखने को मिले सर्दियों में तो आप ज़रूर ट्राई करना कि अगर बथुए में फ्लावर है ऊपर तो अगर आप उसको ध्यान से देखोगे तो उसमें एक ही वर्ल होता है और वो ग्रीन कलर का होता है, तो उसको हम बोलते हैं sepaloid tepal. तो चलो ये दोनों मैं आपको दिखाती हूँ। तो sepaloid petal, ये देखो, ये पैरासिटिक प्लांट होता है मिसिल्टो का विस्कम एल्बम, और ये इस तरह से ट्रीज के ऊपर ऐसे गुच्छों में आपको, बंचेस में आपको दिखेगा। तो इसके फ्लावर्स दो तरह के होते हैं, मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर। तो मेल फ्लावर में वाइट कलर के इंड्रूशियम होते हैं, लेकिन जो फीमेल फ्लावर होता है उसमें चारों वर्ल प्रेजेंट होते हैं और सेपल, petal और petal हो जाते हैं सेपल के कलर के। तो इस कंडीशन को हम बोलते हैं sepaloid petal. अब sepaloid tepal हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? ये है देखो एक चीनोपोडियम मतलब बथुए का फ्लावर, और आपको यहाँ पर दिख रहा होगा इसमें ग्रीन कलर का एक ही वर्ल प्रेजेंट होता है, इसीलिए इसके tepal को हम बोलते हैं sepaloid tepal.
तो कंफ्यूजन तब क्रिएट होता है जब बुक्स में खाली petaloid मेंशन होता है, तो वहाँ पर आपको ये देखना है कि उस फ्लावर में एक्सेसरी वर्ल के दोनों पार्ट प्रेजेंट है, मतलब सेपल भी प्रेजेंट है और petal भी प्रेजेंट है, तो वहाँ सेपल ही होंगे जो petal की तरह दिख रहे होंगे, मतलब petaloid sepal कंडीशन होगी। लेकिन अगर एक्सेसरी वर्ल में सिर्फ एक ही वर्ल प्रेजेंट है, मतलब वहाँ perianth ही है और tepal ही प्रेजेंट है, तो वहाँ पर tepal ही petal की तरह दिख रहे होंगे, मतलब petaloid tepal कंडीशन होगी। तो ये आपको फ्लावर के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर एक्सेसरी वर्ल में दोनों पार्ट प्रेजेंट है या सिर्फ perianth ही है। और ये सेम चीज़ sepaloid में भी है।
तो that's it for this video. I hope आपको अच्छे से दोनों टर्म क्लियर हुए होंगे। वीडियो पसंद आए तो please do like, share and subscribe. Friends के साथ शेयर करो। Thanks for watching.